नमस्कार दोस्तों मैं आकाशेन आप सभी को स्वावत करता हूं मेरे यूटूब चैनल G.S. Genius Academy पर चलिए आज इस्टार करेंगे अपन या तंत्री का तंत्र तो ध्यान से सुनना एक एक चीज़ को तंत्री का तंत्री का ज्यात्मा की ताई क्या होती है नियूरौन ओती है देखती है अगा नियूरौन और हमारे सरीश में रियान देना कितने यूरौन होती है 100 billion लेकिन केवल इसमें से एक्टिव कितने रहते है सक्रिय रहते है 10 billion 10 billion कितने रहते हैं? शंक रिये रहते हैं ध्यान से सुनना जो बड़े-बड़े सादु महात्मा रहते हैं आपने सुना होगा कोई से इनको पूरी की पूरी तपस्य कर लेते हो और बविस का दिखने लगता है लोगों का बविस से बताने लगते हैं तो उनमें ध्यान दिना 10 billion से थोड़े से जादा active हो जाते हैं, पूरे के पूरे 100 billion active नहीं होते हैं, अगर 100 billion active हो जाते हैं तो बागवान बन जाएंगे, Lucy movie देखी के नहीं देखी, तो उसमें क्यों होते हैं, वैसा काम हो जाता है ध्यान दिना, तो हमारे अंगर कितने होते है न fan दीने 10 billion active होते हैं, तो 10 billion भी में किसी कोई बोलता है कि हमें तो पचईस वार पड़ने में भी याद नहीं होता हूं, और किसी को दो बार पड़ने में आद हो जाता है वो कौन किसपर depend करता हैं,्यूरो कित्ने active हैं, कितने सक्री हैं, हैं या कितने सक्री हैं, नहीं है, और तंत्री का तंत्र का अग्दे, नियूरॉन का अग्दे, बिग्जान की जिस शाखा में करते हो से क्या होती है। नियूरोलोजी और हमारे सरीर की ध्यान देना है ये नियूरोन हमारे सरीर की कैसी सबसे लंबी कोशी का होती है कैसी होती है सबसे लंबी कोशी का होती है नियूरोन हमारे सरीर की अब question आता है कि कि क्या तंत्री का तंत्र के भी कहीं प्रकार होते हैं तो ध्यान से सुनना तंत्री का तंत्र के भी तीन प्रकार वोते हैं केंट्रिय तंत्री का तंत्र, सेंट्रल नर्वस सिस्टम ध्यान से सुंते जाना आप दो, केंट्रिय तंत्री का तंत्र, सेंट्रल नर्वस सिस्टम पूछूँगा किसी से भी कोई भी कोश्टन दूसरा, पेरिफेरल, पढ़ दिये तंत्री का तंत्र तंत्री का तंत्र तीसरा सौचालिक तंत्री का तंत्र कैसा? सौचालिक तंत्री का तंत्र द्यान जी ना केंदिये तंत्री नेगा बोल के बाता ना तीनों के नाम केंदिये तंत्री का तंत्री का तंत्री का तंत्री का तंत्री प्लूस स्वयम की तंत्री कहों पर क्यों करता है। पूरे सलीव की तंत्री का ओपर प्लस स्वयम की तंत्री का ओपर क्या करता है नियन प्रण करता है स्वयम की तंत्री का ओपर और साथ ही साथ जान से सुनना ये क्या काम करता है हमाले मस्दिस प्रेन किसका हिस्ता होता है केंद्रिय तंत्री का तंत्र मस्तिस्क प्लस मेरु रज्जु को भी नियंत्रित करता है मेरु रज्जु बोले तो स्पाइनल कॉर्ड मेरु रज्जु आगे देखेंगे एक आटाम करती है मेरु रज्जु स्पाइनल कॉर्ड पर भी नियंत्रित करता की तंत्र का भाग है। तंत्री का भाग है। एक्टिव पार्ट होता है। बांकि दो तो ध्यान देना, आपने अंदर आराम से कारे करते हैं, लेकिन सबसे इंपूडेंट कौन सा है, गेंदिये तक तरीका दान, लेकिन पेपर में अगर इन चारों मैसे, कोई भी तीन मैसे, एकार अलग नाम देते तो पहचान जाओगे, कब पहचान होगे, जब आप अपनी चिंता करों, आप लोग पूराम पूरी चीज़ी आनी चाहिए, जिसमें ललाग है, तो वो पढ़े गई पढ़ेगा, और यूट्यूब में और स्किप करने का, तो जिसको स्किप करना है, वो स्किप करके आगे भी बढ़ सकता है, आप पूरा फूकस लिखने पर करो, ठीक है, लेको, तंत्री का तंत्र, नर्वश विष्टम, तंत्री का तंत्र का अध्यन बिख्यान की जिस साखहां में होता है, उसे नियूरोलोजी बोना जाता है, तंदीगा तंदीगी कार्यात्मक और संदचनात्मक इकाई क्या होती है नियूरॉन होती है नियूरॉन हमारे सरी में सो मिलियन होती है लेकिन एक्टिव कितने रहती है सकती है तेन मिलियन एक्टिव टिलिया बहुत बढ़िया चलो भी एक मेंट कर ताइम और दे रहा हूं अब हम पढ़ेंगे मस्तिस्क, मस्तिस्क कैसा रहता है, क्या रहता है, किन चीजों से मिलके बनता है, कितना बजन होता है, सारी की सारी जानगाली मिलेगी इस साइड वाला अटा दूँ ठीक है अब हम क्या पढ़ेंगे मस्तिस्क ध्यान देना दिमाग तो आप ध्यान से सुनना आज इतिहाद सलचने जारा है, क्या करने जारा है? इत्यार क्यूंकि आज एक दिमाग को पढ़ने जा रहा है क्या कर रहा है दिमाग को पढ़ने जा रहा है तो पूरा फोगस करना और एंड में किसका दिमाग कितना केजी मैं पूछ भूरा मज्टिस्ट ब्रेन आप प्रेन हमारे सरीन का इतना इंपोरडेंट ने भाग होता है कि अब अगवान इसे ऐसे चोड़ देगा बहुत अच्छी तरीके से तहियार करेगा बहुत अच्छी तो देखते कि इस किकार से बगवान ने मस्तिस को तहियार किया। मस्तिष ज्यान देना, ये अपन बना देते हैं मस्तिष, पूरा फोकस करना सीखने पर बारिष से कोई मत्मब नहीं होने दो मस्तिष, हमारा मस्तिष कितने बागों बटा लेता है, ये बागों में, अभी देखेंगे, सबसे पहले क्या बख़माने से ऐसा ही चोड़ देगा, बिल्कुल एक जिवस्तिष सेप में रखना, तो दियान से एक इच्छेश को सुनना, सबसे पहले हमारे मस्तिष पर होती है तौचा इसके इसके जिससे क्या रहते हैं बाल निकले रहते हैं द्यान ने क्या बाल निकले हैं कहां से तौचा से निकले हैं क्या हजडियों में से बाल निकल सकते हैं द्यान से सुनना तो तौचा में से बाल निकले होते हैं उसके बाल ये कटोर वाग दिखा है आप मालिश हाँ तो द्यान से सुनना तोचा तोचा के बार में क्या था है एक इसको बोलते है क्रेनियम कपाल क्या बोलते है क्रेनियम कपाल इसी को बोलते है क्रेनियम इसी को बोलते है ब्रेन बॉक्स ब्रेन जिस बॉक्स में रहता है उसका नाम क्या है क्रेनियम द्यान से सुनना ये बहुत ज्यादा कफोर होता है जाँ से सुनना। ये कितनी आठ अठी हड्डियों से मिल कर बना है। जब अठीयां पढ़ाएंगे ञड़ीयों , कृते हड्डियों से मिलिंगे? 8 हड्डियों हमार यह जो कपाल रहता है, किसी से भी पूछूँगा। जाहांसे सुनना हमारा जो कपाल रहता हे, क्रेनियम रहता है, उसका आइतन 1450 C.C. होता है, जब कि हमारे हमारे, हमारे पुलवज, मांजबों का पूजवर, पूरवज आपने सौना होगए ग्रो मैगिनन, नाम सुनाएं क्या, होमो सेपियन्स, होमो एरेक्टर, उसमेंसे था एक ग्रो मेगनन, तो ग्रो मेगनन का क्रेनियम कपाल 1650 सीसी का था, बढ़ा था, इससे मतलब नहीं है के विक्सित था, हमारा छोटा हो गया है, लेकिन कैसा हो गया, विक्सित हो गया, तो दीरे दीरे विक्सित हो जा जा रहा ह आयतन कितना है 1450 तो सबसे पहले तुचा फिर आपने देखा उसके बाद ज्यान देना इसमें भ़रा रहता है एक द्रब ज्यान से सुनना इसमें एक द्रब भरा रहता है इस द्रब का नाम होता स्टेरीब्रोइस्पाइनल द्रब Cerebro spinal drug रहा रहता, liquid रहता, Cerebro spinal drug रहा रहता, जो आप मसाच करваते हो मालिष करवाते हो, तो आप नहीं गोलते हैं, और थोबार दबार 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 तो डवार थे मतल़ क्यश्रेज करना है? इसा तो नहीं है अगर हटी होगी तो तो क्या बजा दे समझा रहा है ताभी कि रहते हैं अगर दबगाते हैं उससे मतलब सेनी प्रूइब दबता है अब ध्यान से सुनना ताकि हमारा मस्तिस पिलको सही है लिगने पर फोकस मत करो पूरा फोकस अभी सुनने में मैं किसी से भ तो पूरा फोकस करोा तो फिर उसके बाद परच रहती है क्या रहती है खारर इंपोर्टने के ख्यान से सुनना इस ड्रभग के बाद में इक परच होती है जिसका नाम है मैनिनhe seven एक लेयर रहती है एक परत रहती है जिसका नाम है मैनिन जेस और इस परत में कभी कभी गलती से सूजन आ जाती है क्या जाती है सूजन बैक्टिरिय वाइरस से प्रॉब्लम हो जाती है इसमें तो इसमें सूजन आ जाती है तो रो हो जाता है मैनिन जाइटिस कौनसा? मेनेंजाइटिस मेनेंजाइटिस अगर पेपल में कॉश्चन आ गया मेनेंजाइटिस रोग का सम्हत किस से है? दिमां से है? ब्रेन से है? इसी रोग से मेनेंजाइटिस नामक रोग से राजा राम मोहन राय का नम सुनाए समास से वक्ति जाजा राम मोहन राय की बत्यू किस से हुई थी? मेनिस जाइक इस से. राजा राम मोहन राय. यहां देने राजा की उपादी किस न दी थी? अकवर दुधिये ने, अकवर सेकंड में दी थी. वो अपन हिस्ट्री में नेखिए कि अभी उसके इतना फोकस नहीं करते हैं. तो फिर उसके बाद क्या आता है? हमारा मस्तिस, ग्रेन आता है. क्या आता है? ग्रेन. इसके बाद में दुध बढ़ा रहता है कौन सा? अगर इसमें सुजा न जाती है, तो कौन सी बीमारी? मेनिग जाइटेस. बहुत बढ़ी आँ. मेनिग जाइटेस बीमारी की कारणी राजाराम मोहन डाय की नुट्यों होई थी. हम आते हैं मस्तिस्क पर. किस पर आते हैं? सबसाइट ब्रेप. क्योंकि हम सोचने, समझने, बुर्धी और विकास का, पुरा का पूरा केजर, मस्तिस्क पर बार कंने जा रहा है. हमारा मस्तिस इतना इंपोरें दोदा भी आपने देखा हुआ कि मंगलयान टू उपर वेज़ दिया मतलब जमीन से हम चंडर बहुत बढ़िया मतलब आपका पूरा ध्यान है मैं जेक करना चाहा रहा था बहुत बढ़िया चंडरियान टू चंडरमा की ऐसे भागपार अभी इन सना मिंगतर कोई नहीं पूंच पाया है तो यह अपने दिमख नहीं तो खेल खेला है कि कैसे जाएगा ऋपर थीक है तो मूब ही आ रही मंगल विज़ है मंगल शाओ को किसे भेदाते अँरन हमारे मंगी है क्या हमारे सरीर का सबसे बड़ा बजंदा रिस्ता आई है नहीं सबसे बड़ी अंति का नाम क्या है अब काम की चीज़ पर आते हैं पूरा फोकस करना सांती से मस्तिस के ध्यान देना कितने भागों में तीन भागों में बटा होता है सबसे पहले अक्रमस्तिस ध्यान से सुनना फोर ग्री ध्यान से सुनना मद्य मस्तिस सबसे लाज़त में होता है पश्य मस्तिस हिंड ग्री अब इनकी कैसे बात होते हैं कैसे काम होते हैं साधी की साधी चीज़ों को आप द्राहन से सुनना मस्तिस के कितने भागें सबसे पेदे कौन सा फिर पश्य मस्तिस अब ध्यान से सुनना अग्र मस्तिस फोर वें ये भी कितने दो भाबों में बटा रहता है ध्यान से सुनना नोर्स में आपकी जो दिया है उसको में और ज्यादा बेबस्ते तरीकी से बता रहा हूं तो ध्यान से सुनना अग्रुम अस्तिस के पने भाबों बटा रहता है दो भाबों में बटा रहता है ध्यान से सुनना एक है सेदी ब्रह्म ध्यान से सुनते जाना सेरी ब्रह्म हो जाएगा अपना एक ध्यान देना दूसरा हो जाएगा डाई इंसेफलों अभी सारा का सारा समझ में आएगा अब सुनते जाओ ध्यान से दो भागों में बटा है अग्रमस्तिस्क सेरी ब्रह्म और डाई इंसेफलों पूरे के पूरे मस्तिस्क का अग्रमस्तिस्क आगे वाला भाग तू धर्ड होता है दो तिहाई होता है मतलब सबसे बड़ा भाग कहुंसा है अग्रमस्तिस्क है तो तिहाई ज्यान देना सेरी ब् सेरी प्रम्पो क्या बोला जाता है प्रामस्तिस्क बोला जाता है प्रारम्पो में हैं काएं प्रारम्पो में हैं तो इसका नाम क्या है प्रामस्तिस्क सेरी प्रम्प अग्रमस्तिस का भी सबसे बड़ा भाग होता है और सबसे बिक्सित भाग होता है यहां से सुनना हमारे मस्तिष का सबसे विक्सित वाग कों से होता है सेरी वाग तो एक एक चीज यहां से सुनना सबसे विक्सित वाग होता है अब विक्सित वाग होता है साथी साथ क्या होता है यह बुद्धी और चतराई का केंद्र होता है जो हम बुद्धी सीखते हैं, पढ़ते हैं, ये साधी की साधी बुद्धी, तो बुद्धी और चतुराई का केंद्र कौन से होता है? बुद्धी एवं चतुराई का केंद्र साधी साधी काम क्या करता है? सीखने, समझना, पढ़ना, लिखना, तांस करना, जितनी भी चीज़ें आप सीखते हो, क्रियेटिब चीज़े होती है, तो द्यान देना वो साधी की साधी क्रियेटिब चीज़े हैं, कौन करता है, सहरी ब्रम करता है, चाह संगीत सीखना हो, एक दम से जाएगा, पेटिब चाहना सीखना है, पहले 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 पहले, फिर भी आ हैंड में, वो गिटार पे पहले अपन लाते हैं, तो तिन करते हैं, फिर हैंड में तिन करते हैं, तो द्यान से सुनना, तो संगीत सीखना, मतलब कोई भी चीज सीखने का केद्र कौन सा है? सहरी ब्रम, सीखना, एवं पढ़ाई, संगी, तादी का केद्र कौन सा होता है? सहरी ब्रम, प्रामस्तिस्क होता है. अब ध्यान से सुनना, प्रामस्तिस्क भी दो भागों में बटा होता है. एख एक चीज को द्यान से सुनना ब्रहकों भी दो भखों में पाणथा गया है यह करे आएगा थेलमस और हीकौ थेलमस थेलमस और हाईपो थेलमस ध्यान से सुनना थेलमस मतलब आप समय दो धरमस अगर धरमस मतलब आपके समय दो धरमस अगर धरमस में पानी बर देते हैं तो धंडा पानी कैसा रहेगा धंडा हो गरम पानी धरम तो सबसे इंपोर्टेंट चीज ये थेलमस क्या काम करेगा इसको आप द्रीख कтесь आंवा, या सुनना, धैलमस, क्या करता है? धंडे इबं गर्म का एहसास कराता है, है यहां और हूथ। अगर जादा जंडी है या जादा दर्व में तो हमें दर्द होगा के नहीं? यहां देनों तो दर्द का एहसास को कराएगा? यहां से सुनों साथी साथ यह काम के मराता है दर्द का एहसास यह तो आपको बहुत अच्छे से बता होगा अगर दर्द का едसास होगा तो फिर रून आएगा कर नहीं आएगा? फिर रूने का भी एसास करा करा है ना? रूने का एसास? रुने एकलए और सो.. ठीक है? रूने का एसास करा है ना? बहुत बढ़िया ज्यान जे सुनना सबसे पहले तेलमस क्या काम करता है? तेलमस क्या काम करता है? साथी साथ दर्द का एसास और होने का एसास तो ज्यान देना अब आती हाइपो तेलमस कर हाइपो तेलमस कर यह ताप को नियंदिर कर रहा है लेकिन हाइपो तेलमस क्या करता है? हमारे सरीर के तापमान को नियंत्रित करता है हमारे सरीर के तापमान को नियंत्रित करता है हमारे सरीर के तापमान को तापमान को नियंत्रित करता है यह तापमान क्या होता है अब फिजिक्स में देखेंगे नियंत्रित करता है टेंपरिचर कितना रहता है हमारी बोडी का? सेंती सिगरी? सेंती हैं 98.6 और 310 दस उसको लियंतर करने का का किसका है? आईपोट जेवास का अब ध्यान से सुनना साथी साथी क्या काम करता है? ये करता है प्यार क्या करता है? प्यार प्यार होगा आपको ध्यान देना तो गुस्सा आएगा कभी कभी गुस्सा आगा तो प्यार गुस्सा और गुस्से ने सामने वाले ने अगर आपसे कुछ कह लिया तो आपको नफरत हो जाएगी गिर्णा हो जाएगी नफरत हो जाएगी, ध्यान देना, क्या हो जाएगी, ध्यान से सुनना, नफरत, और नफरत होगी तो उससे गिर्णा हो जाएगी, क्या हो जाएगी, गिर्णा हो जाएगी, एक एची ध्यान से सुनना, गिर्णा हो जाएगी, सबसे पहले क्या होगा, प्यार, प्यार होगा त भूख और प्यास नहीं लगेगी ध्यान देना हाँ तो आप लंबे समय तो अपने विचारों में खोई रहोगे भूख प्यास नहीं लगेगी और आपका पूरा का पूरा पूरा टाइम बेश हो जा रहागा तो अगर पेबर में question आएगा ध्यान देना कि बताओ प्यार गु बूख प्यार गुस्षन अफ़रत इपोफिलमस सभ्याइस करता है more जब कि देना वर्णता ये शांती है ऑऴ हम दे देखें और थामस्टिस के 2 वांग सेलिष ब्रहां में पर,- चुरित लोन के भी दो वाव होते हैं एक होता है अपने देखा था Puse Granthi कौन से Granthi Puse Granthi पढ़ा दी मेरे नाम मता आए इसको इंगलिस में कर बो करे है वै कितना होता है किस के जाने के समान रह की जाने के समान जान से सुनना पेपर में आता है हमारे सरीर के इसको master grantee बोते हैं ये सारा का सारा पढ़ लिया था हमें grantee तो grantee बाजी video लादूँगा तो उसमें आपको मिले जाएगा प्यों से grantee? साथी साथ ध्यान से सुनना ये इसमें होता है पीमियल grantee कौन सी? पीमियल grantee ध्यान से सुनना इसको पीमियल grantee को हमारे सहीर की तीसरी आँख बोलते हैं मतला हमारे अंदर मी क्यों होती है? कौन से वर्वान की तीसरी आँख होती है? ये ऐसी हमें भी कुद आता है तो हमारे अंदर मी तीसरी आँख का नाम दिया गाए इसको? पीमियल grantee को तीसरी